के बेतिया का एक ऐसा मामला प्रकाश में आया है जिसको लेकर पूरे जिले में चर्चा का विषय बना हुआ है। क्या समस्या हो गया है? पूरा अंचल में या पूरा जिला में हड़कंप मचा हुआ है।
वो तो मचना तय है। देखिए हम मेरे फादर
आप अकेले सब लोग का काम रुकवा दिए।
नहीं नहीं हम नहीं रुकवाए हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Crime EXPRESS NEWS, मैं हूं आपके साथ सत्यम सिंघानिया। दोस्तों, आपसे आज बात करेंगे जो कि आप देख रहे हैं बिहार में भूमि के लेकर काफ़ी चर्चा चल रहा है कि कभी सर्वे हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कोई नियम लग रहा है। खैर वो अलग बात है, वो सरकार का नियम है और ज़मीन का सर्वे जो भी मामला है वो होना ज़रूरी है। लेकिन इसी बीच पश्चिमी चंपारण का एक ऐसा मामला प्रकाश में आया है जिसे सुन और जानकर आप भी दंग रह जाएंगे। आखिर बिहार सरकार द्वारा चुने गए उन अधिकारियों से हमारा सवाल है कि आखिर ऐसा क्यों। हम आपको बता दें कि बेतिया अंचल का सीओ साहब हैं कुमार राघवेंद्र राघवन। हमारा सवाल उनसे भी है कि आखिर ऐसा क्यों। आज मैंने उनको कॉल किया, उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन उनका कहना था कि उन्नीस सौ सतासी बटा तेईस चौबीस वाले मामले में अभी बात नहीं करेंगे। आप क्यों नहीं बात करेंगे? सारा गलती आपके डिपार्टमेंट का है और आप कहते हैं कि बात नहीं करेंगे। इसी बीच हम आए हैं भोला राउत, जो भी आप जानते हैं कि पूर्व सांसद, और उनके पोते हमारे साथ हैं देवराज कुमार। इनसे जानेंगे और इनको काफ़ी परेशान किया गया है इस मामले को लेकर। सूत्रों का यह भी कहना है कि इस मामले में उन्नीस सौ सतासी बटा तेईस चौबीस में कुछ कर्मी या सहयोगियों द्वारा पैसे की मांग की गई थी। पैसा नहीं देने के बावजूद में इनके सारे रिपोर्ट को डिलीट कर दिया गया। और डिलीट वो भी कैसे हुआ? डिलीट सीओ साहब के हैंडल से हुआ है। आखिर क्यों? क्या स, क्या समस्या हो गया है देवराज जी?
देखिए समस्या ये था कि मेरे पापा की मृत्यु हो गई दो साल पहले।
जी।
उसके बाद हम अपना ज़मीन को अपना घर को दाखिल खारिज कराने के लिए उत्तराधिकार दाखिल खारिज मैंने अपनी माँ से बोला तो माँ का अनापत्ति हमको मिल गया, मेरी माँ बीमार है। उसके बाद माना अनापत्ति लेने के बाद हम म्यूटेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन किए जिसका डेट है 19 जुलाई 2023। उसके बाद 2023 ऑनलाइन आवेदन किए, वो गया mutation authority operator Sadashiv Jha के पास।
उन्नीस जुलाई 2023 में आप आ, अच्छा,
उन्होंने फॉरवर्डिंग किया 15 जुलाई को first hearing Mohit Raj CO Bettiah को, और 15 जुलाई से लगातार ये कर्मचारी पेंडिंग पर चला आ रहा है, जो आज तक 16 तारीख के डेट तक पेंडिंग ही चला आ रहा है। उसके बाद हम जब गए तो वहाँ पे कर्मचारी थे विजय कुमार। विजय कुमार ने मेरा कागज़ देखा और उन्होंने 24 दिसंबर 2023, देखिए यहाँ विजय कुमार लिखा हुआ है, उन्होंने उनका नाम भी लिखा हुआ है, देखिए विजय कुमार।
तो आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं जहाँ पे विजय कुमार लिखा हुआ है। खैर उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद फिर हमने वो उनतीस तारीख को आर ओ फॉरवर्डिंग पर चला गया मोहित राज के लॉगिंग पे। मोहित राज ने 28 बार स्किप किया इस आवेदन को। 28 बार करने के बाद तब तक उनका ट्रांसफ़र हो गया। उनके बाद कुमार राघवेंद्र राघवन है। उस समय से आज तक ये 8 दिसंबर 2024 तक लगभग 11 महीना से ये पेंडिंग चला आ रहा है। मैंने पूरे विभाग को लिखा, कलेक्टर को लिखा, एडीएम साहब को लिखा, डीसीआर साहब को लिखा, सीओ साहब को लिखा। वहाँ से डीएम साहब के द्वारा आदेश भी आया कि इनका दाखिल खारिज कर दिया जाए, कोई दिक्कत नहीं है। पिता के मरने के बाद संपत्ति बेटा का ही होता है, होता है।
कुल बेटा कहीं होता।
एडीएम साहब ने भी यही बात बोला, डीसीआर साहब ने भी यही बात बोला, वहाँ के कर्मचारी भी यही बात बोले कि पिता के मरने के बाद संपत्ति बेटा का ही होगा या पत्नी का होगा। उसके बाद आनन फानन में इन्होंने 8 अगस्त 2024 को, हाँ, जिसमें नाम उनका लिखा हुआ है, उसके बाद ये रिपोर्ट फॉरवर्डिंग हो गया आपको उसी 8 तारीख को सीओ लॉगिंग पे। उसके बाद ये रिपोर्ट को तुरंत डिलीट कर दिया गया हैंडल से, सीओ के लॉगिंग से, वे कुमार राघवेंद्र राघवन से वो डिलीट कर दिया गया।
कहाँ से डिलीट कर दिया गया?
तो जब पता किए तो वो बोले कि कुमार राघवेंद्र राघवन का जो डोंगल है वो ब्रिजेश पाठक ऑपरेटर वो चलाता है, वो इस लॉगिंग को उड़ा दिया। तो पूछे क्यों वही काहे तुम उड़ा, लोग उड़ा दिया रिपोर्ट को, तो तुमको तो पहले ही बोला गया था कि तुम 1.5 लाख रुपया दो, तुम 1.5 लाख रुपया नहीं दिया तुम केस करेगा हम लोग पर।
के बोला था कि डेढ़ लाख रुपया दो?
ये सदाशिव झा और ब्रिजेश पाठक दोनों बोला, तो पैसा का मांग किया लोग। उसके बाद हम नहीं, हाँ कि हाँ 50,000 देना है राघवेंद्र राघवन को, और 50,000 हम लेंगे और फिर 50,000 आर ओ सर को देना है।
डेढ़ लाख रुपया ही लोग मांग रहे थे ऑपरेटर।
हम कहनी भैया आर ओ तो वही है, तो 1 लाख तो उन्हीं का हो गया। तो हम कहनी तो मेरा बाप का ज़मीन है, हमारे नाम पर करना है, तो इसमें पैसा कौन चीज़ का दे हम? तो बोला नहीं पैसा नहीं दीजिएगा, आपको इतना किराया मिलता है तो आपको 2 साल किराया दे, दे, दे दीजिए हमको।
के बोल रहा था दो साल का किराया दे दीजिए?
ये ब्रिजेश पाठक बोला कि 2 साल किराया दे दीजिए हमको। हम कहनी 2 साल किराया मेरा होता है 3 लाख रुपया। अरे तो वही देना दीजिए, 3 लाख रुपया दे, दे, दे दीजिए। अच्छा दौड़ते रहिए, आपको जहाँ तक जाना है दौड़ते रहिए।
ये बात बोले दौड़ते रहिए।
एडीएम साहब लेके जाइए, डीएम साहब लेके जाइए, कुछ होने वाला है हम लोग के पास आएगा। तो एडीएम साहब ने चिट्ठी भेजा जांच करने के लिए डीसीएलआर साहब को। डीसीएलआर साहब ने स्पष्ट चिट्ठी में लिखा है कि फीफो का उल्लंघन bettiah c.o के द्वारा किया गया, जिसका कॉपी मुझे मिला हुआ रिसीविंग। उसके बाद अभी जो वर्तमान कर्मचारी है मनोज कुमार, उनके द्वारा रिपोर्ट 26 सितंबर 2024 को देखा जाए यहाँ पर किया गया, जिसका नाम भी यहाँ पर लिखा हुआ है मनोज कुमार। वो 26 तारीख को ही आरओ लॉगिंग पर चला गया। ये भी रिपोर्ट को ब्रिजेश पाठक उड़ा दिया, सीओ साहब और ब्रिजेश पाठक दोनों मिलकर उड़ा दिया लोग। उसके बाद
कभी आप कह रहे हैं कि सीओ साहब उड़ा दिए, अभी कह रहे हैं कि ब्रिजेश पाठक उड़ा
सीओ साहब का दलाल है ब्रिजेश पाठक, ऑपरेटर है। सारा पैसा सीओ का ऑपरेटर ही पैसा लेता है, ब्रजेश पाठक और सदाशिव झा लेता है। वो कोई से भी आप पता कर सकते हैं, यहाँ के पूरा पदाधिकारी लोग को ही पता है वहाँ पर कि ब्रजेश पाठक पैसा नहीं लेगा तो सी एस साहब कोई दाखिल खारिज नहीं करेंगे, वो जिसको कहेगा वही काम करेंगे वो। उसके बाद सीओ साहब चिट्ठी बना के भेजे आईटी मैनेजर को वहाँ पर कि भैया कर्मचारी लॉगिंग पर रिपोर्ट को वापस कर दिया जाए। तो कर्मचारी लॉगिंग पर जो रिपोर्ट वापस नहीं आया तो वहाँ से इस पूरे सिस्टम को लॉक कर दिया गया बिहार सरकार के द्वारा
कि बिहार सरकार के द्वारा ये बेतिया अंचल का काम रोक दिया गया।
रोक दिया गया कि उन्नीस सतासी केस नंबर आखिर सोलह महीना से किस कारण से आज तक पेंडिंग है। अगर वो कैंसिल हो, वो अगर पेपर अधूरा उसका था उसको रिजेक्ट क्यों नहीं किए आप? अभी तक पेंडिंग चला आ रहा है, उसको लॉक कर दिया। बाध्य होकर मुझे आज हमको जाना पड़ा देखिए पटना उच्च न्यायालय में, जिसका केस नंबर है तेईस एक सौ ग्यारह दो हज़ार चौबीस चार दस दो हज़ार तेईस को मामला दर्ज हुआ उत्तराधिकार दाखिल खारिज में। और अब जो कोर्ट न्याय करे वही मान्य होगा। उसके अब तो जो अब तो मामला कोर्ट में चला गया, अब तो दाखिल खारिज करना चाहे नहीं करना अब तो सीओ का हाथ में नहीं है।
आप क्या चाहते हैं आप?
अब तो हाई कोर्ट जो कहेगा उसको अब डीएम साहब मानेंगे, हम भी मानेंगे और सीओ साहब मानेंगे। लेकिन ऐसे भ्रष्ट राघवेंद्र राघवन सीओ को और ब्रजेश पाठक को और सदाशिव झा को, जो सारे लोगों का पैसा लेकर उड़ाया हुआ है लोग, और पाँच साल से लोग इसी अंचल में है सब, बेतिया में ही। और सीओ साहब ने ही लिखा हुआ है एडीएम साहब को कि इन लोग का ट्रांसफ़र नहीं किया जाए ब्रजेश पाठक का। तो इससे साफ आज देखिए, हम आज लॉगिंग से निकाले हैं रिपोर्ट, देखिए ग्यारह तारीख का रिपोर्ट है ये, देखिए सोलह कौन सा डेट है, देखिए सोलह दस दो हज़ार चौबीस का है। देखिए इस पर रिपोर्ट कहीं है, कर्मचारी का रिपोर्ट इस पर नहीं है। ये पूरा कर्मचारी लोग, देखिए सीओ का रिपोर्ट है, आरओ का रिपोर्ट है, किसके आदेश से हमको कहना है कि रिपोर्ट उड़ाया गया। अगर मेरा आवेदन झूठा था, मेरा आरोप झूठा है, तो ग्यारह महीना से आज तक क्यों नहीं दाखिल खारिज हो रहा है? मेरा रिपोर्ट कहाँ है ये?
तो अभी आप सुन रहे थे देवराज कुमार को, पूर्व सांसद भोला राउत के पोते को आप सुन रहे थे, जिन्होंने अपनी सारी दुख को उन्होंने सुनाया है। उन्होंने बताया है कि हम किस तरीके से ऑफिस का चक्कर एक काट रहे थे और वहाँ उनके कर्मियों द्वारा, जिनका इन्होंने कुछ पाठक जी लोग का नाम लिए, फिर और भी उनमें कुछ सहयोगी लोग हैं, उन लोगों का भी डिमांड किया गया कि हमें इतने पैसे चाहिए तब आपका काम करेंगे, नहीं तो दो साल का आप किराया दे दीजिए। क्यों आपको दिया जाए किराया? क्या सरकार आपको इसीलिए रखी है वहाँ पे? उस कुर्सी के मान मर्यादा को आप लोग बर्बाद कर रहे हैं। जनता को आप लोग दम घुटा देते हैं कार्यालय दौड़ाते दौड़ाते, आखिर क्यों?
क्या सरकार आपको पैसे नहीं देती है आपके रोजाना का जो आप वहाँ पे बैठते हैं उसका? सरकार आपको सारी सुविधाएं देती है, उसके बावजूद भी आप जनता का जान लेते हैं। आप लोग पैसा लेकर आप लोग काम करेंगे, सरकार आपको इसकी अथॉरिटी दी है, हैं? क्या समझते हैं आप लोग? बेतिया अंचल को आप लोग दलालों का अड्डा बनाकर रख दिए हैं, आखिर क्यों? से सारी चीज़ें सरकार से भी सवाल है कि आखिर ऐसा क्यों, क्यों इस तरीके के भ्रष्ट कर्मचारियों को सरकार अपने कुर्सी पे बैठाई हुई है, क्यों नहीं इनके इन सारे लोगों के ऊपर कार्रवाई होती है? खैर अब मामला जो भी हो, लेकिन है जांच का विषय। और कुछ कहना है आपको भैया?
नहीं नहीं, हमें तो यही कहना है कि अब तो मामला हाई कोर्ट में चला गया है, अब हाई कोर्ट जो निर्णय करे, कहना है कि डीएम साहब के अधीन जो कार्यालय है, पांच बार आवेदन देने के बाद जिला पदाधिकारी अब तक ऐसे भ्रष्ट अधिकारी पर कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा खेद का विषय है और बिहार सरकार का छवि खराब हो रहा है।
तो आप सुन रहे हैं देवराज कुमार क्या कह रहे हैं, पांच बार आवेदन देने के बावजूद भी किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं हो की गई। तो सवाल हमारा सबसे है, जिन लोगों के भी अधीन ये सारी चीज़ें आती है, कि आखिर ऐसा क्यों, क्यों परेशान किया गया इन, इन्हें इतने मंथ तक, ये ग्यारह महीने कह रहे हैं। हर एक एक कागज़ के लिए इन्होंने लास्ट में थक हार कर न्यायालय का सहारा लिए हैं। खैर अब मामला जो है न्यायालय में है, अब जवाब जो न्यायालय कहेगी वो दोनों लोगों को मान्य होना चाहिए, क्योंकि भाई न्यायालय सर्वोपरि है। तो आप भी जरूर विचार कीजिएगा, क्या राघवेंद्र राघवन, कुमार राघवेंद्र राघवन साहब का जो बर्ताव है, आज मैंने भी कॉल किया है उनको, लेकिन वो कह रहे हैं कि इस मैटर पे भी बात नहीं कर सकते हैं और फ़ोन पे नहीं बात करेंगे। क्यों भाई, क्यों नहीं बात करेंगे आप? तो ये सारी चीज़ें हैं। तो फिलहाल आप भी ज़रूर विचार करें कि इस तरीके का जो भी लोग हैं, चाहे बिहार के किसी कार्यालय में हैं, आप उनके खिलाफ आवाज़ उठाइए, नहीं तो इनके जैसा एक एमपी के पोते को, पूर्व एमपी के पोते को इतना परेशान किया गया। आप खुद सोचिए कि एक आम जनता, एक आम आदमी को वो, उसके साथ वो लोग क्या-क्या कर सकते हैं। लोग उसका खून बेचवा कर लोग पैसा ले लेंगे, ज़मीन बेचवा कर लोग पैसा ले लेंगे। तो आप विचार करें और बताइएगा कि क्या होना चाहिए। तो हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।